हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। मैं हरिशंकर कुमार आप लोग को हरिशंकर यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक वीडियो लेके आ रहा हूं। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि अठारह तारीख से ऑफिस असिस्टेंट का पर्सनल इंटरव्यू चालू हो गया है। उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए सारा सुविधा आप लोग को मिलेगा और इस वीडियो में सारे डॉक्यूमेंट का एक एक कॉपी देखने को मिलेगा कि क्या क्या आप लोग को चाहिए, उसका आप लोग को पूरा डिटेल मिलेगा। तो जैसे कि आप लोग को पता होगा, मेरे साथ हुआ इंटरव्यू में धोखा, आप लोग के साथ धोखा न हो, वीडियो को ज़रूर देखें। क्यों धोखा हुआ, तो मैं आप लोगों के लिए सुविधा के लिए मैं अपने साथ धोखा करवाया, क्योंकि मैं जानता था कि ऐसे परेशानी मेरे आने वाले फ्रेंड जो भी हो उसको ऐसा परेशानी न हो। तो मेरे पास एक फाइलिंग था और उस फाइलिंग में मेरा सारा डॉक्यूमेंट था, लेकिन एक डॉक्यूमेंट हमको भी शायद लगा कि मेरे फाइल में नहीं है और मैं उस फाइल को सही से नहीं चेक कर पाया। मैं जब अंदर में वहाँ पे गेट के अंदर घुसे और वहाँ पे जब आपको अटेंडेंस बनाया गया और अटेंडेंस बनाने के बाद आपको जैसे तेरह नंबर, चौदह नंबर, पंद्रह नंबर, सोलह नंबर कमरा में जब भेजा जाता है, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले अगर आपके पास सारा डॉक्यूमेंट नहीं है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद अगर डॉक्यूमेंट आप खोजेंगे कि सर मेरे पार्टनर या मेरे दोस्त के पास है या फ्रेंड के पास है, बाहर में ले आते हैं, तो आपको अंदर से बाहर नहीं जाने देगा। तो इसलिए मैंने आप लोगों के लिए क्या किया कि मैं अपने बगल में जो दूसरा पार्टनर बैठा था उससे हम तीन पार्टनर से लगभग मोबाइल मांगे कि सर प्लीज़ एक बार मोबाइल दीजिए, मेरा एक दोस्त है, मेरा एक फ्रेंड है जो गेट के बाहर में खड़े हैं, उनसे एक कॉल बात करेंगे कि वो गेट पे आएंगे और उनसे हमें दो डॉक्यूमेंट लेना है। लेकिन बल्कि कोई भी स्टूडेंट, बल्कि कोई भी फ्रेंड वहाँ के जो अंदर में बैठे थे, कोई नहीं मोबाइल दिया। चौथा फ्रेंड से मैं रिक्वेस्ट किया कि आप एक बार प्लीज़ मोबाइल दीजिए, वो ने मोबाइल दिया और उस पीरियड में हम अपने दोस्त को फ़ोन लगाए तो उसका मोबाइल स्विच ऑफ था और मेरे भा मेरे भी जो मोबाइल उसके पास था वह भी मोबाइल स्विच ऑफ था। तो उस पीरियड में आपके साथ बहुत बड़ा धोखा हो जाएगा। इसके लिए आप लोग को डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए, उसका कितना फोटो कॉपी चाहिए, सारा इस वीडियो में मिलने वाला है। तो ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए पर्सनली ये चीज़ किया था, क्योंकि मेरे पास फाइलिंग में सारा डॉक्यूमेंट तैयार था, क्योंकि मैं एक सप्ताह पहले इसका डॉक्यूमेंट पूर्ण रूप से तैयार कर चुका था। क्योंकि फिर सर से मैंने पाँच मिनट का समय लिए और सर मुझे पाँच मिनट का समय दिए और बोला कि ठीक है ले आइए। मैंने अपने दोस्त को रोड पे तीन बार चक्कर लगा के खोजा, लेकिन वह कहीं नहीं मिला। तो ऐसा मत आप लोग कीजिएगा कि अपने दोस्त को मोबाइल दे दीजिएगा और वो अपना मोबाइल स्विच ऑफ कर देगा।
तो उसके लिए आप लोग का सुविधा अनुसार मैं यह वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूं कि जो भी स्टूडेंट आने वाले हैं उसको ऐसा परेशानी न हो, क्योंकि मैं ऐसा परेशानी आप लोगों के लिए झेल रहा था ताकि किसी को परेशानी न हो, क्योंकि मेरे पास तो ऑलरेडी सारा व्यवस्था था। अब मैं डॉक्यूमेंट की ओर ले चलता हूं, क्या क्या डॉक्यूमेंट आप लोग को कितना कॉपी चाहिए तो ज़रूर आप लोग को देखने को मिलेगा इसी वीडियो में। अगर पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे। मैं सीधे ले चलता हूं आप लोग को उस डॉक्यूमेंट की ओर, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। तो जैसे कि आपको पता है, एडमिट कार्ड का एक कॉपी, आपके पास एडमिट कार्ड का एक कॉपी, लेकिन वैसे मेरे दोस्तों एडमिट कार्ड का आप दो कॉपी करवा लीजिए ताकि आपको एक कॉपी अपने पास और एक कॉपी उसके पास जाएगा जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। कैंडिडेट इंफॉर्मेशन शीट जो होता है, जब आप एडमिट कार्ड लॉगिन करके निकाल रहे थे तो वहाँ पे एक कैंडिडेट इंफॉर्मेशन शीट है, उस कैंडिडेट इंफॉर्मेशन का तीन कॉपी तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन समय लेगा और एक कॉपी आप अपने पास रखिए, उसका चार कॉपी करवा लीजिए। और रिज्यूम बायोडाटा जो कहते हैं, रिज्यूम जिसे बायोडाटा कहते हैं, वह कॉपी फोटो स्टेट तीन पीस लेगा, लेकिन ओरिजिनल एक कॉपी आपके पास होना चाहिए जो कि वह देखेगा। जिस समय आप रिज्यूम अपलोड कर रहे थे वह रिज्यूम बायोडाटा आपके पास ओरिजिनल होना चाहिए, वह आपको एक तीन कॉपी लेगा। और आधार कार्ड और पैन कार्ड का दोनों का ओरिजिनल देखेगा और एक एक कॉपी फोटो स्टेट उसका लेगा। और जैसे कि पांचवा पॉइंट है मैट्रिक, इंटरमीडिएट और ग्रेजुएट, जो भी मैट्रिक और इंटर और ग्रेजुएट लेवल का ये पोस्ट था तो तीनों का ओरिजिनल पेपर देखेगा और फोटो स्टेट तीनों का लेगा, लेकिन बल्कि मार्कशीट नहीं, मैट्रिक का जो मार्कशीट एवं मूल प्रमाण पत्र है वह भी फोटो करवा ले आप दो दो पीस। इंटरमीडिएट का जो मूल प्रमाण पत्र और मार्कशीट है उसका भी आप करवा ले दो दो पीस। और ग्रेजुएट का जो फाइनल ईयर का जो मार्कशीट है उसका भी दो पीस, और उसका जो प्रोविजनल होता है उसका भी आप दो पीस करवा ले। उसका जो माइग्रेशन होता है उसका भी आप दो पीस करवा ले। जो भी आपके पास ग्रेजुएट लेवल का जो भी पेपर है सभी का आप दो दो पीस करवा ले, बल्कि एक एक पीस वो लेगा। सभी paper original plus photocopy वह लेता है। उसके बाद छठा पॉइंट में आइए, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र का ओरिजिनल आपके पास एक एक पीस होना चाहिए और एक एक कॉपी फोटो लेगा, वो एक एक फोटो कॉपी लेगा। और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ओरिजिनल लेके जाना अनिवार्य है और आपको फोटो कॉपी भी एक पीस लेगा, यह तो निश्चित तय है। अगर इतना काम आप आज कर लेते हैं तो आपको वहां से दौड़ना नहीं पड़ेगा इंटरव्यू के दौरान। और जहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अगर आपका हो गया तो आप तो चले गए, क्योंकि आपको फिर टाइम नहीं देगा और ये स्टूडेंट बोलेगा समय पे कुछ करता नहीं है, फिर अंदर से आप बाहर नहीं जा पाइएगा। और आप अपने साथ मोबाइल भी लेके जा सकते हैं, आप अपने साथ बैग भी लेके जा सकते हैं अंदर में, कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए आप ऑलरेडी आपको फ्री दिया गया है, कभी भी आप मोबाइल और अपना डॉक्यूमेंट सारा भी लेके जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और साथ ही साथ मैं जो आप लोग को बताया, आप ऐसा मत कीजिएगा, फिर आपको हेल्प वहाँ पे नहीं मिलने वाला है। सर अगर दे दे आपको पाँच मिनट के लिए हेल्प तो वही बहुत बड़ी बात है। जब मैं इंटरव्यू के दौरान अंदर में था तब उसका मैं आपको एक दो पिक्चर दिखाता हूँ कि वहाँ पे किस तरह से लाइनिंग में बैठाया जाता है, तो ज़रूर आप लोग देखेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये अंदर का सीन हो गया और यहाँ पे आप लोग को डेस्क और बेंच मिलता है और वहाँ पे बैठाया जाता है और आप लोग लाइनिंग में बैठेंगे और जिसका नंबर आएगा उसको बुलाया जाएगा। जैसे कि पहले मेरे ब्लॉग्स वीडियो पे आप देख चुके हैं कि इस गेट से आपको घुसना है। ये मेन दो नंबर गेट हो गया, एक नंबर से नहीं बल्कि दो नंबर से आपको अंदर प्रवेश।